क्वेशन दोजा दस का सवाल है क्वेशन से इस ब्लॉक ऑफ मास M is in contact विद द कार्ट C as shown in the figure the coefficient of static friction between the block and the cart is mu acceleration alpha of the cart that will prevent the block from falling विल भी हमें चार option दे रखे कि इसका acceleration कितना हो गई रहा है कुछ student यहाँ पर इस बात पर confused हो जाते हैं कि सर यह हो किया रहा है situation में बड़ा simple सवाल है situation simple है इसको ऐसे देखना कि यह आपका cart है cart ऐसे ऐसे करके आपकी a acceleration से यह alpha acceleration से आगे जा रही है और अपने को यहाँ पर situation यह दिए कि एक block यहाँ पर ऐसे रखा हुआ है यह block और यह यह block इससे weld नहीं है इससे चिपका है नहीं हुआ है हमें बताना है कि minimum एक्सेलेशन की a alpha यह जो acceleration इसका इसकी value क्या हो so that यह block चिपका रहे है इसको आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे for example मांग लिजिए मेरे पास एक काघ् Augen से इसकागी अगर मैं हाध पे ऐसे पकड़ तो काघ्र गिर जाएगा लेकिन अगर मैं इस काघ्र को लेकर ऐसे move करों तो इस काघ्र को notice करेगा जब हमने ऐसे एक आतो चिपका हुआ है हमें बस यह value बतानी कि इस acceleration को कितना मूव करें कि हाथ पे चिपका रहा है विकॉज इस कागस के उपर अब एक पीछे की तरह फोस अप्लाई हो रहा है उस फोस की वेज़ से कागस हाथ पे चिपका हुआ है तो बड़ा ही इंट्रेस्टिंग सवाल है तो इसका फिर देमोस्टेट करता हूं आपक और उसके उपर यहाँ पर एक फोस लगेगा उसका MA जो आपका acceleration force है और उसके उपर एक और force लगेगा जो होएगा आपका friction force जो उसको गिरने से actually रोकेगा इस friction force की जो value होएगी वो friction force की value होएगी जो आपका normal इन दोनों के बीच में आएगा और उस normal की value MA के बराबर यहाँ पर है तो यहाँ पर हम यह कह सकते हैं कि जो आपका friction force है that should be greater than or equal to mg यह friction force की value आपकी mg से बराबर होनी ज्यादा होनी चाहिए तब ही वो साथ में टिका रहेगा हम यहाँ पर क्योंकि limiting value बतानी है इसलिए बराबर भी मान सकते हैं पर हमारे चार option इसको greater than के terms में जान पर हमें तो n will be equal to ma तो हम यहाँ लिख सकते हैं mu multiplied by ma should be greater than or equal to mg तो यहाँ पर आपका m और m cancel हो जाएगा which means अगर इसको हम डिवाइड कर दें तो mu should be greater than or equal to नहीं यहाँ पर a, a के term में हमें answer देना है, a should be greater than or equal to g by mu तो आपकी a की जो value है that should be greater than or equal to g by mu which means option number c would be the right answer.